स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से xpclasses में। मैं चेतन प्रताप आज आपके लिए लेकर आया हूं कक्षा 12 में हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत चौथा अध्याय जातक कथा। ये कथाएं जो हैं वो भगवान बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं हैं, जिसमें भगवान बुद्ध के पूर्व जन्मों का वर्णन है। तो इस अध्याय में भी एक दो पूर्व जन्मों का वर्णन है, जिसमें पहला जो है वो है ulookjatkam. तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पूरा कंप्लीट कीजिएगा इसको। और यदि आप चाहते हैं प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करना तो डाउनलोड कर लें, वहाँ पर आपको पेड कोर्स मिल जाएंगे। चलिए देखते हैं, शुरू करते हैं। अतीते प्रथम कल्पे जना, अतीते माने अतीत में, प्राचीन काल में, भूतकाल में, ठीक है। प्रथम कल्पे यानी भूतकाल के प्रथम कल्प में, जना माने लोगों ने, एक मभिरूपम यानी एक अभिरूपम यानी एक विद्वान, सौभाग्य प्राप्तम सौभाग्य प्राप्त, सर्वाकार परिपूर्णम समस्त आकृति से परिपूर्ण, पुरुषम पुरुष को राजानम कुर्वन राजा बनाया। यानी अतीत में लोगों ने एक विद्वान, सौभाग्य प्राप्त और समस्त आकृति से परिपूर्ण पुरुष को राजा बनाया। चतुष्पदा अपि यानी चतुष्पदों ने भी, चार पैरों वालों में यानी चार पैरों वालों ने भी यानी चौपायों ने भी, सन्निपत जो चौपाए थे उन्होंने भी, सन्निपत एकत्र होकर, एकम सिंहनम सिंहम का राजानम कुर्वन एक सिंह को राजा बनाया। ततः इसके बाद शकुनी गणा हिमवत प्रदेशे एकस्मिन पाषाणे सन्निपत, इसके पश्चात जो शकुनी गण थे, पक्षी थे, उन्होंने हिमवत प्रदेश यानी हिमालय के एकस्मिन माने एक, पाषाणे सन्निपत एक पत्थर के पास, एक चट्टान के पास एकत्र होकर, मनुष्येषु राजा प्रज्ञायते, प्रज्ञायते माने जाना जाता है कि मनुष्यों में राजा जाना जाता है। तथा चतुष्पदेषु चा, चा माने होता और, और चौपायों में भी राजा है यानी चौपायों में भी राजा उसी प्रकार, तथा माने वैसे ही उसी प्रकार चौपायों में भी राजा जाना जाता है। अस्माकम पुनरंतरे राजा नास्ति, अस्माकम माने हमारे, पुनरंतरे माने मध्य में, राजा नास्ति राजा नहीं यानी हमारे मध्य में कोई राजा ही नहीं है। अराजको वासो नाम न वर्तते, अराजको वासो यानी बिना राजा के, बिना राजा के रहना उचित नहीं है। एको राजस्थाने स्था स्थापयित्वा, एकस्मिन एको राजस्थाने स्थापितव्यः, यानी एक को, किसी एक को राजा के स्थान पर स्थापित करना चाहिए, इति उक्तवंता, इस प्रकार से वे बोले। क्या बोले? किसी एक को राजा के स्थान पर स्थापित करना चाहिए। फिर आगे, अथ ते परस्पर परस्परम वलोकयन्तः, कि इस प्रकार कहकर इसके बाद अथ ते उन्होंने परस्पर परस्परम अवलोकयन्तः माने परस्पर अवलोक अवलोकित किया, एक दूसरे को देखा, यानी एक दूसरे को अवलोक करना माने देखना, एक दूसरे को देखते हुए एक मुलुकम दृष्ट्वा, एक उल्लू को देखा, यानी देखा हो, क्या बोलते, अयम नो रोचते इत्यवोचन, इत्यवोचन माने इस प्रकार से कहा, क्या कहा कि अयम नो रोचते, कि ये हमको अच्छा लगता है, इस प्रकार से वो बोले। आगे देखें, अथय कहा शकुनी सर्वेषां मध्यादाशय ग्रहणार्थम त्रिकत्वा अश्रावयत, कि अथय कहा कि इसके बाद एक शकुनी, ए कहा माने एक शकुनी, कि इसके बाद एक शकुनी माने पक्षी ने सर्वेषां मध्याशय ग्रहणार्थम, कि सभी के मध्य आशय ग्रहण करने के लिए अर्थात मत जानने के लिए, त्रिकत्वा तीन बार अश्रावयत, यानी तीन बार ये क्या किया, सुनाया। अश्रावयत का मतलब होता है सुनाया, यानी ये घोषणा सुनाई कि ये हमें अच्छा लगता है, इसको राजा बना दें। तो ततः, ततः एक काका उत्थाय, तब एक काक, एक कौआ, एक कौआ, उत्थाय माने उठा, एक कौआ जो है वो उठा, तब एक कौआ उठा और क्या बोलता है, तिष्ठ तावत अस्य, उत्थाय तिष्ठ तावत अस्य, तिष्ठ तावत जरा ठहरो, अस्य एतस्मिन् राज्याभिषेक काले एवं रूपम मुखम, कि वो कहता है कि अस्य, कि वो कहता है जरा ठहरो, अस्य एतस्मिन् राज्याभिषेक काले एवं रूपम मुखम क्रुद्धस्य चा कीदृशं भविष्यति। और वो कहता है कि इसका जो मुख है, जरा ठहरो, पहले कहता है कि राज्याभिषेक के समय, राज्याभिषेक काले, कि राज्याभिषेक के समय, इस राज्याभिषेक के समय इसका मुख देखो, एवं रूपम मुखम, इसके मुख का रूप तो देखो, यानी इसका जो रूप है वो तो देखो जरा। क्रुद्धस्य चा और क्रोधस्य, क्रोध में, यानी क्रोध करने पर, कीदृशम भविष्यति, क्रोध करने पर कैसा होगा, कि अभी राज्याभिषेक के समय इसका मुख, मुख तो देखो।
जब क्रोध करेगा तब कैसा होगा? अनेन ही क्रुद्धेन अवलोकिता। और वो आगे कहता है अनेन ही क्रुद्धेन अवलोकिता, कि इसके क्रुद्धित क्रोधित होने पर, क्रोधित होने पर अवलोकिता, कि जब ये देखेगा, माने क्रोध, इसके क्रोध क्रुद्ध होकर देखने पर, वयम तप्त कटाहे प्रक्षिप्तास्तिलाः यो तत्र तत्रैव धंक्ष्यामः। और आगे वो कहता है कि जब ये क्रोध करेगा, इसके क्रुद्ध होकर देखने पर, वयम माने हम, तप्त कटाहे माने तप्त कढ़ाई में, प्रक्षिप्ता प्रक्षिप्तास्तिला माने प्रक्षिप्तास्तिला का मतलब होता है प्रक्षेप्ता प्लस तिला, यानी डाले गए तिल की भांति, यो तत्र तत्रैव कि जहां कहीं भी हम पड़ जाएंगे, जहां के तहां, धंगश्यामा भुंज जाएंगे। वो कह रहा है कि जब ये क्रोध के समय अपना, यानी क्रोध करते हुए जब ये देखेगा तब क्या हाल होगा कि हम गर्म कढ़ाई में डाले गए तिलों की तरह जहां के तहां बिल्कुल जम जल जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे। ईदृशो राजा महम न रोचते इत्याह, वो इस प्रकार से बोला कि ईदृशो राजा, इस प्रकार का राजा, महम न रोचते, मुझे अच्छा नहीं लगता। फिर वो आगे कहता है नामे रोचतम नामे रोचते भद्रम वह उलूकस्याभिषेचनम, कि वो कहता है कि मुझे नामे रोचतम भद्रम व उलूकस्याभिषेचनम, कि इस उल्लूक का अभिषेक माने राज्याभिषेक के समय ये मुझे रोच रोचते भद्रम, ये मुझे अच्छा नहीं लगता। अक्रुद्धस्य मुखम पश्य, पश्य माने देखो, कि इसका अक्रोध में इसका जो मुख देखो, कथम क्रुद्धो भविष्यति, और क्रोध करने पर इसका जो मुख होगा वो कैसा होगा जरा देखो। सा एव मुक्त्वा, कि उसने इस प्रकार से एव मुक्त्वा ये कहकर, महम न रोचते महम न रोचते इति विरूबन, इति विरूबन, विरूबन माने चिल्लाता हुआ, कि इस प्रकार से वो चिल्लाता हुआ कि मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे अच्छा नहीं लगता, ये चिल्लाता हुआ आकाशे उत्पतत, कि आकाश में उड़ गया। उलूकोपी, उल्लूक भी यानी उल्लू भी, उत्थाय उठा, एन मन वधावत, और मन वधावत का अर्थ होता है पीछे जाना, उस अनु अधावत, इसमें अनु इसमें अनु अधावत छुपा है, तो इसका मतलब है कि अनु माने होता है अनुसरण का, अधावत माने पीछा, यानी पीछा किया उसने। कि क्या किया उसने कि जब वो इतना कहकर चिल्लाते हुए उड़ गया तो वो उल्लू कॉपी यानी उल्लूक भी उठा, उत्थाय एन मन वधावत, कि और उठा और उसने पीछा किया।
तत् आरंभ्या यानी तभी से आरंभ हो गई, आरंभ्या तो माने उन दोनों की अन्योन्वैरिणो जातो, कि तभी से उन दोनों का अन्योन वैर, वैर माने अनन्य शत्रुता, एक दूसरे के प्रति शत्रुता आरंभ हो गई। शकुनया अपि की पक्षियों ने भी सुवर्ण हंसम राजानम कृत्वा अगमन, कि सुवर्ण हंस को राजा बनाकर कृत्वा माने करके आगमन, वो चले गए। यानी जो पक्षी थे उन्होंने सुवर्ण हंस को राजा बनाया बनाया और चले गए। चलिए अब आगे देखते हैं, इसका जो दूसरा पार्ट है वो है नृत्य जातकम। शुरू करते हैं इसको। अतीते प्रथम कल्पे चतुष्पदा सिंहम राजानम कुर्मन, कि अतीते अतीत के प्रथम कल्प में यानी प्राचीन कल्प में, पहले कल्प में, प्राचीन यानी प्राचीन के पहले, अतीत माने प्राचीन या पहले के समय का भूतकाल, तो अतीते प्रथम कल्पे अतीत के प्रथम कल्प में चतुष्पदः सिंहम राजानम कुर्वन, कि चौपायों ने सिंह को राजा बनाया। मत्स्या आनंद मत्स्यम, और मछलियों ने आनंद मत्स्य को यानी आनंद मछली को। शकुनया सुवर्ण हंसम, और शकुनया माने पक्षियों ने सुवर्ण हंस को राजा बनाया। अब आगे देखें, तस्य पुनः सुवर्ण राजहंसस्य दुहिताम, दुहि, दुहिताम का अर्थ होता है पुत्री, कि उसी सुवर्ण राजहंस की पुत्री, उसी सुवर्ण राजहंस की पुत्री हंस पोतिका, हंस पोतिका माने होता है हंस की पुत्री। अब यहाँ उसका कोई नाम नहीं दिया, सीधा उसको हंस पोतिका कह दिया। सुवर्ण राजहंसस्य दुहिताम हंस पोतिका अतीव रूपवती आसीत, कि जो उसकी पुत्री थी जिसका नाम हंस पोतिका था वो अतीव रूपवती आसीत, बहुत सुंदर थी, बहुत रूपवती थी। अतीव माने अत्यंत, रूपवती थी माने बहुत सुंदर थी, अत्यधिक सुंदर थी। आगे देखें, सा तस्यै वरमदात यत सा आत्मनिश्चित रुचितम स्वामिनम वृणुयात इति। कि अब आगे देखते हैं कि तस् सा तस्य, उसने उसे बर्म बर्मदात माने बर वर दिया, यत सा मतलब कैसा वर दिया कि आत्मनिश्चित रुचितम स्वामिनम वृणुयात इति, कि जो हंस राज हैं उस हंस राज ने उसे वर दिया कि वो इस प्रकार से आत्मनिश्चित रुचितम, जो उसको आत्मा में रुचे, यानी अपने रुचि का, अपने मनोवांछित, स्वामिनम माने पति, वृणुयात इति, कि अपने पति को वर्ण करे, यानी जो उसे आत्मा में निश्चित हो, आत्मनिश्चित रुचितम यानी स्वयं में जो उसको लगे अच्छा, अपना मन पसंद, वृणुयात का मतलब है वर्ण करे, वो अपने मन पसंद पति को वर्णन करे। इस प्रकार से वरदान देकर उन्होंने वरदान दिया कि उस सुवर्ण जो राजहंस है, हंसराज है, उसने उसे, उसे माने किसे, अपनी लड़की हंसपोतिका को वर दिया कि वह अपने मनोनुकूल यानी जो उसको लगे उसके हिसाब से पति का वर्णन वर्ण करे, माने पति को वरे। ठीक। हंस राजा तस्य वरम दत्त्वा हिमवती शकुनि संघे सन्न्यपतत, कि हंस राजा तस्य वरम दत्त्वा, कि हंसराज उसे वर देकर हिमवती शकुनी संघे यानी हिमालय के जो शकुनी संघ है, जो पक्षियों का समूह है, सन्न्यपतत माने उनको आमंत्रित किया कि हंसराज ने उसे वर देकर हिमालय के पक्षियों के संघ को यानी समुदाय को आमंत्रित किया। नाना प्रकारा हंस मयूर मयूरादयः शकुनी गणा, कि विभिन्न प्रकार के हंस मयूर आदि शकुनी गणा माने पक्षी, समागत्य समागत्य एकस्मिन महति पाषाण तले शन्यपतन, कि समागत्य माने सभी वहां आके इकट्ठे हो गए। जब क्या हुआ कि उसके आमंत्रण पर जो विभिन्न प्रकार के नाना प्रकार के जो हंस मयूर आदि जो शकुनी गण थे, जो पक्षी थे, वो समागत्य सारे वहां इकट्ठे हो गए। और एकस्मिन एक महती पाषाण तले, एक विशाल पाषाण तले शन्य पतन आके इकट्ठे जमा हो गए। कि उसके आमंत्रण पर विभिन्न प्रकार के हंस मोर आदि पक्षीगण आकर एक विशाल पत्थर के नीचे इकट्ठे हो गए, जमा हो गए, एकत्र हो गए। हंस राजा आत्मनः चित्तरुचितम स्वामिकम आगत्य वृणुयात इति दुहितर मादिदेश। दुहितर मादिदेश माने अपनी दुहिता को आदेश दिया कि हंसराज ने, हंसराज ने उसको क्या आदेश दिया कि आत्मना यानी अपने चित्तरुचितम, अपने मनोकूल यानी जो तुम्हें पसंद हो, मनोवांछित, स्वामिकम माने पति, आगत्य आओ और वृणुयात इति दुहितर मादिदेश, अपनी दुहितर माने उस पुत्री को कि तुम आओ और अपने मनपसंद पति को चुन लो, ऐसा आदेश दिया कि वह आए, आदेश दिया कि वह आकर अपने मनपसंद पति को चुन ले।
तो सा शकुनी संघे, उसने शकुनी संघे अवलोकयंती, उसने शकुनी संघे पक्षियों के संघ में यानी समुदाय की ओर देखा, अवलोकित करना माने देखना, अवलोकयंती मणि वर्ण ग्रीवम यानी उसने क्या किया कि समुदाय पर अपनी दृष्टि डाली। हंस जो कुमारी थी उसने पक्षियों के समुदाय पर अपनी दृष्टि डालते हुए मणि वर्ण ग्रीवम, मणि के रंग के समान, उसने मणि वर्ण ग्रीवम का अर्थ है कि नील मणि के रंग के गर्दन वाले, चित्त प्रेक्षणम, चित्त प्रेक्षणम मयूरम दृष्टवा, कि एक चित्र प्रेक्षण यानी विभिन्न प्रकार के रंग बिरंगे यानी विचित्र पंखों वाले मयूर को देखा। और अयम में स्वामी को भवतु इत्य भाषत, और उसने इस प्रकार से भाषत किया, इस प्रकार से बोली, क्या बोली? अयम मे स्वामी को भवतु, यह मेरा स्वामी हो। मयूरा, अब इतना उसने कहा तो मयूरा जो मयूर मोर है, उसने मयूरा अद्यापि माने आज भी, तावन तावन में बलम न पश्यति, आज भी तुम मेरे बल को नहीं देखती हो। पश्यति का मत, पश्यति का मतलब है देखना, क्या तुम मेरे, आज भी तुम मेरे बल को नहीं देखती हो, देखती हो। इति अति गर्वेण लज्जांच त्यक्त्वा, इति माने इस प्रकार से अति गर्वेण बहुत गर्व में भरते हुए माने अभिमान पूर्वक, लज्जांच त्यक्त्वा लाज को त्याग कर, लज्जा को त्याग कर, तावन महता शकुनी संघर्ष, कि वहीं शकुनी संघर्ष, तावन महता, महता माने विशाल, शकुनी संघ उसी विशाल शकुनी संघों यानी शकुनी संघ का अर्थ है पक्षियों के समुदाय के मध्य, मध्य पक्षों प्रासार पंख अपने पसार कर फैलाकर, नर्ती तुमारब्धवान यानी उसने नाचना शुरू कर दिया। यानी इतना उसने बड़े लज्जापूर्वक गर्व से कहा और निर्लज्जतापूर्वक पक्षियों, पक्षी समुदाय के बीच पंख फैलाकर नाचना शुरू कर दिया। नृत्यन चा प्रतिच्छन्नो भव, नृत्यन चा प्रतिच्छन्नो भूत सुवर्ण राजहंसः लज्जितः। अब जो सुवर्ण राजहंस है वो लज्जित हुआ कि उसके इस प्रकार से नृत्यन चा प्रतिच्छन्नो भूत, कि इस प्रकार से उसके नृत्य पर यानी नाचते हुए वो क्या हो गया, नृत्यन चा प्रतिच्छन्नो भूत, नग्न हो गया, वो नाचते हुए नग्न हो गया। सुवर्ण राजहंसा लज्जिता, अब इस पर सुवर्ण राजहंस लज्जित होकर, सुवर्ण राजहंस क्या बोलते हैं, अस्य न्यायो ही, कि अस्य न्याव ह्री, ह्री का अर्थ है लज्जा, अस्ति ना तो इसको लज्जा है, ना वर्हाणाम समुत्थाने लज्जा। यहाँ ह्री का मतलब है लज्जा नहीं, विनय, कि ना ही तो इसको विनय है और ना ही वर्णा वर्हाणाम माने पंखों को फैलाना, समुत्थाने लज्जा, और ना ही अपने पंखों को फैलाने से, इसको उत्थान करने से, पंखों को उत्थान करने से माने उठाने में इसको लज्जा नहीं है। नास में गतत गतत्र पाए स्वदुहितम दास्यामि इत कथ्यत, और वो इस प्रकार से बोला, क्या बोला कि इस निर्लज्ज को नास में गतत्र पाए दुहि स्वदुहितम, स्वदुहितरम माने स्वयं की पुत्री, दास्यामि कि मैं इस निर्लज्ज को अपनी स्वयं की पुत्री नहीं दूंगा। इत कथ्यत, इस प्रकार से उसने कहा। फिर आगे देखें, हंस राजा तदेव परिशन मध्ये आत्मना भागिनेयाय हंसपोतिकाय दुहितर मदात। अब हंसराज ने तदेव परिशन मध्य, उसी परिशन मध्य, उसी परिसर के मध्य में आत्मना अपने भागिनेयाय भांजे हंसपोतिकाय, जिसका नाम था हंसपोत, उसको दुहितर मदात अपनी पुत्री को दे दिया। दुहिता का मतलब है पुत्री, तो उसको दे दिया ये, यानी क्या किया अब उसने, उसको ना देकर हंसराज ने उसी परिसन के मध्य में अपने भांजा जो उसका था हंसपोत, उसको अपनी पुत्री दे दी। मयूरो हंस पोतिका हंसपोतिकाम प्राप्य लज्जिता। अब यहाँ काम में अप्राप्य छुपा है, ध्यान दीजिएगा, ठीक। तो मयूर ने हंसपोतिका को ना पाकर लज्जित होकर तस्मात् स्थानात् पलायितः, कि उस स्थान से वो पलायन कर गया, भाग गया। हंस राजो अपि, हंसराज ने भी हृष्ट मानसः स्वगृहम अगच्छत। हृष्ट मानसा माने प्रसन्न होकर, प्रसन्न मन से, स्वगृहम अपने घर अगच्छत, हंसराज भी, अपि माने होता भी, अपने प्रसन्न होकर अपने घर लौट आया। तो इस, इस प्रकार से ये अध्याय यहीं समाप्त होता है। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आगे अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।